नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel digital Gurukul में। आज हम लोग बात करेंगे indirect tax के क्षेत्र में सबसे बड़े बदलाव कहे जाने वाले, जिसने स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के तमाम तरह के टैक्सेशन सिस्टम को खत्म कर दिया और एक नए टैक्स के रूप में उभरा जिसे हम लोग GST कहते हैं। इसे वन नेशन वन टैक्स के रूप में भी जाना जाता है। आज हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि क्या होता है GST, ये कितने तरीके के होते हैं, कैसे ये काम करता है, या तो आज तक GST के बारे में क्या-क्या प्रश्न पूछे गए, तमाम चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे। किसी भी एग्जाम की आप तैयारी क्यों ना कर रहे हो, इनसे एक या दो प्रश्न जरूर आएंगे। अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो एक भी प्रश्न आपके बाहर नहीं जाएंगे, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं। देर न करते हुए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं GST. GST तीन टर्म गुड्स, सर्विसेज और टैक्स, इनको मिलकर बना है। GST का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म होता है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, यानी कि हिंदी में जिसे वस्तु एवं सेवा कर कहा जाता है। यहाँ पे तीन चीजें हैं, goods plus services plus tax, यानी कि गुड्स का अर्थ होता है जो सामान हम लोग फिजिकली तौर पर खरीदते हैं, यानी कोई मोबाइल खरीदा, कोई लैपटॉप खरीदा, कोई टेबल खरीदा, घड़ी खरीदा, जो भी चीज़ें खरीदी जो फिजिकली जिसको हम लोग छू सकते हैं उसको हम लोग गुड्स कहते हैं। उसके लिए जो टैक्स लिया जाता है उसे गुड्स टैक्स, या तो कोई सर्विसेज आपको प्रदान किया, यानी कि कोई सेवाएं अगर आपको प्रदान की गई, जैसे कि कोई डॉक्टर है, कोई टीचर है, कोई लॉयर है, जो कि कोई फिजिकली सामान आपको नहीं बेचता है बट आपको सेवाएं प्रदान करती है, जैसे कि कोई होटल है तो उस सेवाएं के बदले जो कर लिया जाता है, यानी टैक्स लिया जाता है, उसे सर्विस टैक्स कहा जाता है। तो इनको गुड्स प्लस सर्विस, इनको मिलाकर जो टैक्स लिया गया मोटे तौर पे इसे ही हम लोग GST कहते हैं। अब GST को अच्छे से समझने के लिए फ्लैशबैक में जाना होगा, यानी GST के आने से पहले भारत में क्या सीन था ये हमें देखना होगा। चलिए देखते हैं इसके पहले क्या था। GST के आने के पहले भारत में दो तरह के टैक्सेस राज करते थे। एक तो था direct tax जिसे कि प्रत्यक्ष कर कहा जाता है, और दूसरा था indirect tax यानी जिसे अप्रत्यक्ष कर कहा जाता है। direct टैक्सेस में corporate tax, income tax, property tax, estate tax और कैपिटल गेन टैक्स, यानी कि ऐसे टैक्सेस जो डायरेक्ट हम लोग सरकार को देते थे इसे ही direct tax यानी कि प्रत्यक्ष कर कहा जाता है। और दूसरे तरह के टैक्सेस थे इनडायरेक्ट, यानी कि इनडायरेक्टली जो सरकार के पास टैक्सेस पहुंचते थे, जैसे कि सेल टैक्स हो गया, सर्विस टैक्स हो गया, custom duty tax, VAT tax या तो एक्साइज ड्यूटी टैक्स। अब हुआ क्या कि भारत में पहले बहुत तरह के टैक्सेस कॉम्प्लिकेटेड थे, तो इन तमाम तरह के indirect taxes यानी कि 23 तरह के सेस और 17 तरह के indirect taxes को मिलाकर कंबाइन कर कर एक नया टैक्स बनाया गया जिसका नाम GST दिया गया। क्लियर है? अब ये सेस क्या होता है डेफिनेटली माइंड में आएगा, आगे हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, डोंट वरी, ठीक है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इतना तक क्लियर है गया कि 23 तरह के सेस और 17 तरह के इनडायरेक्ट टैक्सेस को मिलाकर GST बनाया गया। अब आगे क्या हुआ, GST बनने के बाद इसे तीन भागों में क्लासिफाई किया गया। कौन से तीन भाग थे ये? पहला था sgst, दूसरा था igst और तीसरा था cgst। अब क्या होता है ये बहुत अच्छे से हम लोग देखेंगे विद एग्जांपल। पहले इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं। sgst जो होता है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लिया जाता है, इतना समझिए, यानी कि state goods and services tax कहा जाता है। अगर कोई माल एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाए यानी इंटर स्टेट जाए तो उसे integrated goods and services tax कहा जाएगा, जिसे igst का नाम दिया जाता है। ये आर्टिकल 269 ए में इसका बारे में वर्णन किया गया है। तीसरा है cgst यानी central goods and services tax, ठीक है, जिस टैक्स को हम लोग सेंट्रल को देंगे उसे cgst का नाम दिया जाएगा। अब समझने के लिए एक एग्जांपल के लेते हैं। सपोज कीजिए कि सुबह मैंने नाश्ता करने के लिए एक रेस्टोरेंट पे गया, ठीक है, क्लियर है, वहां पे बिल बना टोटल 165 रुपीज, उसमें 9% देखिए sgst लिया गया और 9% cgst लिया गया। इसका अर्थ है कि टोटल में 9% जो है वो sgst यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास चला गया और बाकी का 9% जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चला गया, ठीक है, क्लियर हो गया। यानी कि रेस्टोरेंट में टोटल बिल का नौ नौ अट्ठारह परसेंट यहाँ पे बिल लगा, 18% GST लगा, जिसमें से 9% जो है स्टेट गवर्नमेंट के पास और 9% जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चला गया। क्लियर हो गया इतनी दूर तक। और इसे ही हम लोग sgst और cgst कहते हैं। तो ये तो हम लोगों ने किसी एक ही जगह पे यानी उसी रेस्टोरेंट पे खाना खाया। अब सपोज कीजिए मैंने कोई चीज, कोई सामान जो है वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ऑर्डर किया, ठीक है, तो उस क्षेत्र में क्या होगा देखते हैं। जैसे कि अगर हम लोग सिर्फ महाराष्ट्र के अंदर कोई बिलिंग करते हैं, कोई ऑर्डर करते हैं, तो उसमें क्या होगा, उसमें हम लोगों का लगता है क्या cgst और igst, जो कि सेंट्रल के पास आधी चली जाती है और हाफ चला जाता है किसके पास, स्टेट के पास चला जाता है। अब सपोज कीजिए कि महाराष्ट्र से किसी सामान को ऑर्डर किया गया कर्नाटका तक, यानी कि सपोज कीजिए मैं रहता हूं कर्नाटका में और मैंने एक सामान को ऑर्डर किया महाराष्ट्र से, तो वो सामान कहां से कहां गया, महाराष्ट्र से गया कर्नाटका तक। तो उस कंडीशन में क्या होगा, लगेगा क्या, igst लगेगा। क्लियर हो गया। अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक सामान जाता है तो इस कंडीशन में igst लगता है। अब डेफिनेटली आपके मन में प्रश्न आएगा, सर ऐसे कंडीशन में क्या होगा, ठीक है। जैसे कि हम लोगों ने देखा था एक ही स्टेट में जब जाता था तो उसमें क्या होता था, आधा तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता था और आधा जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास रह जाता था। बट अगर एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाए तो इस कंडीशन में igst तो लगेगा, बट होगा क्या, आपको आइए समझाते हैं। सपोज लीजिए कि माल जा रहा है महाराष्ट्र से कर्नाटक तक, तो इस कंडीशन पे महाराष्ट्र से कर्नाटक पे जाने पे igst लगेगा और वो टैक्स जो है आधा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगा, आधा जो है स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएगा। अब यहाँ पे दो स्टेट जो है वो कवर करते हैं, एक तो महाराष्ट्र स्टेट है और दूसरा स्टेट जो है कर्नाटका है।
टैक्स किसको मिलेगा क्या आप बता सकते हैं? दो स्टेट है, देखिए महाराष्ट्र से कर्नाटका तक आ रहा है, तो यहाँ पे दो स्टेट कवर कर रहे हैं, तो टैक्स मिलेगा किसे? इस कंडीशन में टैक्स मिलेगा कर्नाटका सरकार को, क्योंकि जिसमें डेस्टिनेशन पे जहां पे माल पहुंच रहा है उसे ही टैक्स मिलेगा, इसीलिए इसे अप्रत्यक्ष कर कहा गया है। और क्या कहा गया है? डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स कहा गया है। किसे? इस GST को। अब आई होप यहां तक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। types of GST क्या होते हैं, कैसे कैसे लगते हैं, cgst, igst और sgst क्या होते हैं, कैसे किनको क्या मिलेगा, इतना तक क्लियर है। अब मैंने एक टर्म कहा था सेस। ये सेस क्या होता है आपको बता दूं कि कुछ स्पेशल चीजें यानी लग्जरी थिंग्स के लिए सेस लगाया जाता है, और ये जो टैक्स है ये स्पेशल टैक्स का टैक्स है एक, जो कि सपोज कीजिए कोई एक लग्जरी गाड़ी मैंने खरीदी, ये जैसे ओडी गाड़ी मैंने खरीदी, तो इस पर क्या होगा, इस पे GST 28% का तो लगेगा ही, इसके ऊपर हम लोगों को सेस भरना होगा, ठीक है, स्पेशल सेस भरना होगा। बट ये ध्यान रखिए, ये जो सेस होता है वो सिर्फ डायरेक्ट किसके पास जाता है, भारत सरकार के पास जाता है। ये सेस भारत सरकार किसी राज्य सरकार के साथ साझा नहीं करती है, तो इसे ही हम लोग सेस कहते हैं। जो स्पेशल टाइप के टैक्स कुछ गुड्स पे लगाए जाते हैं इसे हम लोग सेस कहते हैं, जो कि, कि नॉर्मली GST के ऊपर लगाई जाती है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे पॉइंट जिसे हम लोग अगर आप ध्यान पे रखते हैं तो एक भी प्रश्न हम लोगों के बाहर नहीं जाएंगे। स्टार्टिंग करते हैं बेसिक से, GST यानी इसे गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स यानी इसे वस्तु एवं सेवा कर कहा जाता है। विश्व में GST सर्वप्रथम फ्रांस में शुरू हुआ 1954 को, ध्यान रखिए। और भारत में GST की शुरुआत 1 जुलाई 2017 को हुई, इसी कारण से GST दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं 1 जुलाई को। और भारत में जो GST लागू किया गया वो कनाडा मॉडल के तहत लागू किया गया। इतना तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। सर्वप्रथम GST Bill का प्रारूप तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? असीम दास गुप्ता। GST के लिए 122वां संविधान संशोधन बिल 2014 में संसद में प्रस्तुत किया गया था। GST विधेयक के पक्ष में कुल 336 वोट तथा विपक्ष में कुल 11 वोट पड़े थे। इसके अलावा बता दूं कि GST में लोकसभा द्वारा GST को 8 अगस्त 2016 तथा राज्यसभा द्वारा 3 अगस्त 2016 को इसे पास कर दिया गया, क्योंकि GST के लिए भी लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति की मंजूरी की जरूरत पड़ती है, आपको पता है किसी भी बिल को पास करने के लिए। तो लोकसभा में इसे 8 अगस्त 2016 को पास किया गया और राज्यसभा में 3 अगस्त 2016 को पास किया गया। इसके अलावा बता दूं कि GST Bill पर राष्ट्रपति ने अपनी मंजूरी 8 सितंबर 2016 को दे दी थी। यहां तक क्लियर हो गया। आगे 101वां संविधान संशोधन के तहत भारत में GST लागू किया गया। ध्यान रखिए 122वां बिल पास किया गया था, जिसमें से 101वां संविधान संशोधन था GST, जैसे कि भारत में किया गया। यानी अमेंडमेंट कौन सा था? 122, या पास किया गया कौन सा? 101। ठीक है, आपको बता दूं कि GST जो है वो अप्रत्यक्ष कर है, गंतव्य आधारित कर है। जैसे मैंने बताया igst के क्षेत्र में कि वो गंतव्य यानी डेस्टिनेशन बेस्ड कर है, यानी जिस जगह पे माल पहुंचेगा उसी को टैक्स मिलेगा, इसीलिए इसे गंतव्य आधारित टैक्स और अप्रत्यक्ष यानी indirect tax को मिलाकर बनाया गया है, इसीलिए कहा गया है। इतना तक क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि भारत में GST लागू करने का सुझाव विजय केलकर समिति ने दिया था और GST का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है दिल्ली में और इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं अमिताभ बच्चन। GST लागू करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन था? असम था और सबसे लास्ट GST लागू किया गया था जम्मू कश्मीर में। आगे बढ़ते हैं और GST के अंतर्गत कुल 17 तरह के अप्रत्यक्ष यानी indirect tax और 23 तरह के अधिभार यानी सेस को शामिल किया गया है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं GST के पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन संख्या। इसमें कुल 15 डिजिट शामिल होते हैं और GST के अंतर्गत निर्धारित किए गई चार दर होती है, यानी चार टैक्स स्लैब होती है। ध्यान रखिए, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि कितने टैक्स स्लैब है, हम लोग डिटेल में बात करेंगे, बट टोटल ध्यान रखिए चार ही टैक्स स्लैब होती है। इसमें पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट। ध्यान रखिए टोटल चार टैक्स स्लैब होती है। तमाम तरह के 1300 गुड्स और 500 सर्विसेज को मिलाकर GST को चार टैक्स स्लैब में डिवीजन किया गया है। ध्यान रखिए कहीं कहीं पे जीरो परसेंट टैक्स स्लैब भी देखने को मिलता है, बट वो टैक्स ऐसे हैं जिनमें टैक्स में छूट दी गई है, जैसे कि एग है, कर्ड है, जैसे पनीर है, ये सारी खाने की चीज़ें हैं जिनमें टैक्स में छूट दी गई है, उसे ही जीरो परसेंट टैक्स स्लैब में रखा गया। बट नॉर्मली चार तरह के टैक्स स्लैब हैं, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट और लग्जरीज आइटम को अट्ठाईस परसेंट के टैक्स स्लैब में रखा गया है। जैसे sugar, tea, coffee, edible oil, milk, ये सारे जो हैं पाँच परसेंट टैक्स स्लैब में रखे गए हैं, जबकि बारह परसेंट में बटर, घी ये सारे रखे गए हैं। अठारह परसेंट में हेयर ऑयल, सोप, टूथपेस्ट ये सारे रखे गए हैं, जबकि जितने भी कार्स हैं या तो लग्जरियस आइटम है, परफ्यूम है, शैम्पू है, मेकअप के सामान है, मोटरसाइकिल, ये सारे 28 परसेंट के टैक्स स्लैब में रखे गए हैं। इसे आप लोग ध्यान रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं GST परिषद के बारे में, यानी gst Council के बारे में। gst Council में टोटल 33 सदस्य होते हैं। इनमें इसका हेड यानी चेयरमैन होता है भारत का वित्त मंत्री। इसके अलावा केंद्रीय राज्य मंत्री और राज्यों के वित्त कर मंत्री जो है इसमें शामिल होते हैं। संविधान में GST परिषद को एक नए अनुच्छेद 279 ए में रखा गया है और इसी में इसके गठन का प्रावधान रखा गया है। GST परिषद की स्थापना 12 सितंबर 2016 को की गई थी। GST परिषद के अध्यक्ष वित्त मंत्री यानी फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं। ध्यान रखिए। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं GST परिषद के सम्मिलित सदस्यों की कुल संख्या 33 होती है। GST परिषद में राज्यों की दो तिहाई तथा केंद्र की एक तिहाई वोट का अधिकार होता है, यानी राज्य को ज्यादा अधिकार दिया गया है जबकि केंद्र को कम अधिकार दिया गया है। ध्यान रखिए, एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
दो तिहाई वोट का जो अधिकार होता है वो राज्य के पास होता है और एक तिहाई वोट का अधिकार जो होता है वो केंद्र के पास होता है GST परिषद यानी gst Council में। आगे बढ़ते हैं, GST को तीन भागों में बांटा गया है, जैसे हम लोगों ने देखा cgst यानी इसे सेंट्रल गवर्नमेंट, sgst यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास और igst यानी इंटर स्टेट के लिए रखा गया है तीन भागों में। sgst का पूर्ण रूप state goods and services tax, cgst का पूर्ण रूप central goods and services tax, igst का फुल रूप integrated goods and services tax होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं igst को संविधान के अनुच्छेद 269 ए में रखा गया है, sgst को राज्य सरकार तथा cgst को केंद्र सरकार लगाती है। शराब, पेट्रोलियम वस्तुएं, इलेक्ट्रिसिटी, नेचुरल गैस, शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाओं को GST से बाहर रखा गया है। ध्यान रखिए, पेट्रोलियम वस्तुओं में क्या क्या आते हैं, पेट्रोल डीजल दोनों ही आते हैं, इलेक्ट्रिसिटी, नेचुरल गैस, शिक्षा, स्वास्थ्य, शराब, ये सारे जो है GST के बाहर रखे गए हैं। ध्यान रखिए, इसके अलावा पेट्रोलियम वस्तुओं में गैस भी आता है। अगर वार्षिक टर्नओवर 40 लाख से ज़्यादा हो तो GST registration करना अनिवार्य होता है। ध्यान रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर 40 लाख से ज़्यादा का टर्नओवर है तभी आपको GST अनिवार्य होता है, वरना एज ए आप लोग GST कर सकते हैं बट मैंडेटरी नहीं है। अगर आप लोग तो वार्षिक टर्नओवर यानी ईयरली आपका टर्नओवर 40 लाख से ज़्यादा है तब आपको मैंडेटरी है आपको GST करना। और कुछ विशेष राज्यों यानी कि नॉर्थ ईस्ट स्टेट और हिली स्टेट के लिए ये जो है टर्नओवर की जो सीमा है वो 10 लाख रखी गई है। इसके अलावा एक बात ध्यान रखिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि अगर आप लोग कोई भी सामान ऑनलाइन सेल करते हैं, अगर आप लोग सपोज कीजिए कि अमेजॉन में कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, ठीक है, तो अमेजॉन में अगर आप लोग एक रुपये का भी कोई सामान सेल कर रहे हैं तब भी आपको क्या होगा कि GST बनाना मैंडेटरी होता है, ठीक है। उस समय ये जो 40 लाख या तो 10 लाख के जो रखे गए हैं लिमिट, ये मैंडेटरी नहीं है। अगर आप लोग कोई सामान ऑनलाइन सेल कर रहे हैं तो उस वक्त जो है आपको मैंडेटरी है GST बनाना। क्लियर है इतनी तक? आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं राज्यों को GST से होने वाले नुकसान की भरपाई 5 वर्षों तक की जाएगी, इससे बताया गया है। इसके अलावा भारत GST लागू करने वाला एक सौ इकसठवां देश था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको जानने थे। अब आप लोगों ने कितना सीखा, चलिए हम टेस्ट करते हैं किसके माध्यम से, MCQ के माध्यम से। पहला प्रश्न आपके सामने है कि GST का पूरा नाम क्या है, यानी फुल फॉर्म ऑफ GST क्या होता है। तो करेक्ट आंसर है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, यानी ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसको GST में रखा गया है। अभी तक हम लोगों ने देखा था कि GST में कुछ चीजों को छूट दी गई थी, जो सामान GST में नहीं रखे गए थे। आपको बताना है कि इनमें से किसको GST में रखा गया है।
तो करेक्ट आंसर है चीनी को। हम लोगों ने देखा शराब, इलेक्ट्रिसिटीज जो है, पेट्रोल है, ये सारी चीज़ें GST से बाहर रखी गई है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट जैसे पेट्रोल, डीजल या तो गैस, ये सारे GST से बाहर है। चीनी को GST के अंतर्गत रखा गया है। GST किस प्रकार का टैक्स है आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर है ये एक अप्रत्यक्ष कर है, जैसे मैंने बताया ये गंतव्य आधारित और अप्रत्यक्ष कर है, यानी डेस्टिनेशन बेस्ड और indirect tax है। नेक्स्ट, GST कितने प्रकार से लगेंगे? तो अभी हम लोगों ने अच्छे से देखा कि टोटल तीन तरह के GST होते हैं, sgst, cgst और igst। तो ये तीनों प्रकार से लगेंगे, यानी ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, वस्तु और सेवा कर यानी GST की अवधारणा किस देश से शुरू हुई थी, यानी इसे कहां से लिया गया है? तो इसे कनाडा से लिया गया है। तो भारत में जो GST लागू की गई है वो कनाडा मॉडल से ली गई है, ध्यान रखिए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कर GST द्वारा समाप्त कर दिया गया है, यानी जितने indirect taxes थे उनमें से किसको समाप्त कर दिया गया है आपको बताना है इस GST के आने के बाद। तो सेवा कर यानी सर्विस टैक्स को खत्म कर दिया गया है इस GST के आने के बाद, यानी ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, GST के तहत निम्नलिखित में से कौन सा कर दर लागू नहीं होता है, यानी कौन सा टैक्स स्लैब लागू नहीं होता है? तो अभी तक हम लोगों ने देखा चार तरह के टैक्स स्लैब, पांच परसेंट, बारह परसेंट, अट्ठारह और अट्ठाईस परसेंट। तो इनमें जो है पच्चीस परसेंट टैक्स स्लैब नहीं होता है। ध्यान रखिए टोटल चार टैक्स स्लैब हम लोगों ने देखा, पांच, बारह, अट्ठारह और अट्ठाईस, जिनमें से पच्चीस परसेंट नहीं था। नेक्स्ट, GST किस पर लगाया जाता है? तो करेक्ट आंसर है ये सभी पर, यानी निर्माता, खुदरा विक्रेता और उपभोक्ता, इन सभी पर लगाया जाता है। जिसका डेस्टिनेशन बेस्ड है, यानी अगर कोई सामान एक जगह से दूसरी जगह पे जाता है तो जहां उसकी बिक्री होगी यानी कंजप्शन होगा उन्हीं को उसका फायदा मिलेगा, यानी उस स्टेट को मिलेगा। नेक्स्ट, किस प्रकार का कर GST है, यानी GST किस प्रकार का कर है? तो अभी हम लोगों ने देखा ये एक अप्रत्यक्ष कर यानी indirect tax है। नेक्स्ट, GST परिषद के चेयरमैन कौन होते हैं? तो अभी हम लोगों ने gst Council के बारे में पढ़ा, तो GST परिषद के चेयरमैन होते हैं कौन? वित्त मंत्री यानी फाइनेंस मिनिस्टर। नेक्स्ट, GST परिषद का प्रमुख कौन है अभी? तो करेक्ट आंसर है, अगर अभी की बात करें यानी मई 2020 की बात करते हैं तो GST परिषद के अध्यक्ष कौन है? हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन। ये भारत की प्रथम पूर्णकालीन, भारत की पहली पूर्णकालीन महिला वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन।
अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, जैसे हम लोगों ने अभी वीडियो बनाया, अब सपोज कीजिए दो साल पाँच साल बाद आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, तो बहुत सारे मेरे दोस्त मुझे कमेंट करते हैं, सर अभी GST परिषद के प्रमुख ये नहीं, आप गलत बता रहे हैं। तो मैंने वीडियो जब अपलोड किया उस वक्त की मैं बात कर रहा हूँ, उस वक्त जो वित्त मंत्री होगा वही GST परिषद का प्रमुख होगा। तो आपको थोड़ा दिमाग भी तो लगाना है ना दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। GST बिल को पारित करने के लिए कौन सा संवैधानिक संशोधन किया गया? तो करेक्ट आंसर है 101वां। ठीक है, 122वां बिल पेश किया गया था, जबकि 101वां संविधान संशोधन किया गया GST में। ध्यान रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, GST बिल के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी वस्तुएं शामिल नहीं है? तो करेक्ट आंसर है उपरोक्त सभी, यानी कुकिंग गैस, शराब, पेट्रोलियम प्रोडक्ट। अगला प्रश्न है कि GST की चोरी करने पे कितने साल की सजा का प्रावधान है? अगर किसी ने GST नहीं भरा, यानी GST की चोरी की, यानी सरकार को धोखे देने की कोशिश की, तो इस कंडीशन में कितने साल के सजा का प्रावधान है? तो टोटल पाँच साल के सजा का प्रावधान है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, लोकसभा में GST बिल कब पारित किया गया? तो करेक्ट आंसर है 8 अगस्त 2016 को लोकसभा में पारित किया गया, जबकि 3 अगस्त 2016 को यह राज्यसभा में पारित किया गया। लोकसभा, राज्यसभा, यानी पहले राज्यसभा में पारित हुआ, फिर लोकसभा में पारित हुआ, उसके बाद राष्ट्रपति के पास पारित होकर यह फाइनलाइज्ड हुआ। आगे बढ़ते हैं, GST को लागू करने वाला अंतिम राज्य कौन सा है? तो अंतिम राज्य है जम्मू कश्मीर, जबकि GST को पारित करने वाला पहला राज्य कौन सा था दोस्तों? वेरी गुड, असम था पहला राज्य और अंतिम राज्य था जम्मू कश्मीर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा GST tax slab सही है, यानी करेक्ट है? तो करेक्ट आंसर है 18%। हम लोगों ने चार GST tax slab के बारे में पढ़ा था, 5%, 8%, 18% और 28%। ये चार टैक्स स्लैब पढ़े थे, इनमें से 18% सही है। अगला प्रश्न, GST पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन की संख्या में कुल कितने डिजिट होते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कुल 15 डिजिट होते हैं, जिनमें फर्स्ट टू डिजिट जो है वो स्टेट कोड बताता है, उसके बाद जो है वो पैन नंबर होता है। GST के रजिस्ट्रेशन में कुल 15 डिजिट होते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, GST परिषद में कुल कितने सदस्य नियुक्त किए गए हैं? तो हम लोगों ने gst Council के बारे में पढ़ा, उसमें कुल 33 सदस्य नियुक्त किए गए हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे GST से बाहर रखा गया है?
तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, यानी पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो भी है, पेट्रोल, डीजल, एलपीजी, ये सारे जो हैं GST से बाहर रखे गए हैं। नेक्स्ट, igst को किस अनुच्छेद में रखा गया है, यानी किस आर्टिकल में रखा गया है? तो igst यानी integrated goods and services tax, इसे अनुच्छेद 269 ए के अंतर्गत रखा गया है। नेक्स्ट प्रश्न, सर्वप्रथम GST के प्रारूप को तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो करेक्ट आंसर है असीम दास गुप्ता। पश्चिम बंगाल के असीम दास गुप्ता सर्वप्रथम GST के प्रारूप को तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट, GST के अंतर्गत कितने indirect taxes और सेस को शामिल किया गया है? तो करेक्ट आंसर है कुल 17 indirect taxes और 23 तरह के सेस को शामिल किया गया है इस GST के अंतर्गत। आगे बढ़ते हैं कि भारत में GST कब लागू किया गया? तो करेक्ट आंसर है 1 जुलाई 2017 को भारत में GST लागू किया गया। इसी कारण से 1 जुलाई को हम लोग GST दिवस के रूप में मनाते हैं। अगला, GST परिषद में राज्यों को कितने वोट का अधिकार है? तो टोटल दो तिहाई अधिकार है, राज्यों को वोटिंग का अधिकार ज्यादा दिया गया है एज कंपेयर टू केंद्र। अगला प्रश्न, GST लागू करने वाला पहला देश कौन सा है? तो करेक्ट आंसर है फ्रांस। फ्रांस में सर्वप्रथम GST लागू किया गया था। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में gst Council को रखा गया है? तो करेक्ट आंसर है 279 ए आर्टिकल में gst Council के बारे में बताया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। अगला प्रश्न आपके लिए, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि igst का पूरा नाम क्या होता है। हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से पढ़ा और आपके लिए ये होमवर्क है। आप मुझे बताएंगे कि igst का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म क्या होता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा ये सेशन पसंद आया और आपको लगता है कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद है तो लाइक, शेयर और सपोर्ट करना मत भूलिए। हम लोग इसी तरह के वीडियोस लाते रहते हैं आपके लिए और बहुत सारे मैंने वीडियोस अपलोड किए, लाखों दोस्तों ने देखा और सराहा, उन सभी को तहे दिल से धन्यवाद। और अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। बहुत सारे दोस्त मुझे कहते हैं कि मुझे नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, तो सब्सक्राइब करने के बाद आप नोटिफिकेशन बेल को दबाना मत भूलिए और सब्सक्राइब ऑल पे, नोटिफाई ऑल पे क्लिक कीजिए, आपको जरूर नोटिफिकेशन मिलेगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, जल्द ही मिलेंगे नई वीडियो नई नॉलेज के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thanks for watching my video. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।